समाजबादी पार्टी के सांसद शफीकुर्रह्मान बर्क का निधन हो गया है शफीकुर्रह्मान बर्क संभल से समाजबादी पार्टी के सांसद थे 94 साल की उम्र में बर्क का निधन हुआ है और लगातार मुखर रहे शफिक और रह्मान बर्क ने हालभी में संकेद भी दिये थे कि अगर समाजवादी पार्टी उन्हें टिकेट नहीं देती तो वो अकेले भी चुनाव लड़ सकते हैं लेकिन शफिक और रह्मान बर्क का आज निधन हो गया शफिक और रह्मान बर्क लंबे समय तक संसद में रहे 94 साल उनकी उम्र थी संभल से वो समाजवादी पार्टी के संसद के तौर पर 2019 में निर्वाचित हुए और मुलायम सिंग यादव के साथ लंबे समय तक जुड़े रहे शफिक और रह्मान बर्क समाजवादी पार्टी के बड़े और उम्र दराज नेता शफिक और रह्मान बर्क का निधन हो गया है और शफिक और रह्मान बर्क संभल से संसद थे और मुस्लिम विशेयों पर कई बार वो अपनी बात रखते रहे